Hey friends, welcome to my YouTube channel Easy Solution Motorsports में। अगर आपके पास कोई भी गियरलेस scooter है या मोपेड है और इसमें आप रेगुलर इंजन oil change करवाते हो तो आपको उसके साथ में gear oil भी चेंज करवाना होता है। तो आपको कितने किलोमीटर पे gear oil change करवाना है और कौन सी कंपनी का सही रहेगा वो वो मैं आज आप इस वीडियो में बताऊंगा। आप देख सकते हैं हमारे पास Veedol कंपनी का gear oil scooter का gear oil है। वो gear oil का नंबर आता है नब्बे नंबर का, अस्सी डब्ल्यू नब्बे नंबर का gear oil आता है। आपको रेगुलर टेन थाउजेंड किलोमीटर पर इंजन oil के साथ में gear oil भी चेंज करवाना होता है। इंजन oil मोस्टली 2000 से 2500 किलोमीटर पे चेंज करवाना होता है। इसके साथ गिने तो हम चार या पांच बार आप इंजन oil change करवाते हो तो एक बार gear oil भी चेंज करवाना पड़ता है। और अगर हम कंपनी की बात करें तो Veedol और castrol दोनों सही कंपनी है gear oil change करने के लिए। आप देख सकते हैं हमारे पास Veedol का है जो होंडा में वही सप्लाई में डलता है, और castrol का scooter अगर हम लेते हैं जो इंजन oil आता है आठ सौ एम एल, उसके साथ भी gear oil लगता है, तो आप वो भी खरीद सकते हैं। इसके साथ इंजन oil और gear oil दोनों का कॉम्बो आता है। Veedol में भी Veedol में भी कॉम्बो आता है, वो आप परचेज करके gear oil change करवा सकते हो। पर आपको ये ध्यान रखना है कि एवरी सर्विस में उसको नहीं चेंज करवाना है। जब भी इंजन oil change, change करवाए तो आपको gear oil change करवाना नहीं है। एवरी टेन थाउजेंड किलोमीटर पर gear oil change करवाना है। और प्राइस की बात करें हम तो ज़्यादा नहीं होती है इसकी प्राइस। आप देख सकते हैं seventy five rupees M R P है Veedol कंपनी की। A P I G L five grade आता है उसमें, और इसमें कुछ एडिटिव से ऐसा कुछ लिखा हुआ होता है उसमें। और आपको जो डलवाना है तो castrol या Veedol दोनों में से कोई भी gear oil आप डलवा सकते हैं। और ऐसे ही नए वीडियो के लिए please subscribe my YouTube channel. और अगर मुझे ऑनलाइन मिल जाएगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं। Thank you.